सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाएए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का सवागत है हमारे यूटुब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं वीजिनिंग का टोपिक और वीजिनिंग में आज हम बात करेंगे कोडिंग डिकोडिंग के वारे में दोस्तो coding recording के अंदर जैसे कि आप सभी को पता है कि एक question definitely हर बार आता है तो ये करना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है और दोस्तो coding recording करने से पहले हमें basic alpha bit के बारे में जानकारी होना बहुत जरूरी है जैसे कि M कितने नंबर पर आता है, K कितने पर आता है, W कितने पर आता है इन सभी के बारे में हमें पता होना चाहिए, इनकी counting के बारे में पता होना चाहिए तो आज की वीडियो में हम इसी के बारे में देखेंगे और दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद आप कभी भी जिंदगी में एलफा वेट की काउंटिंग नहीं भूलेंगे और एक बात और दोस्तों कापी स्टुडेंटको एप चलाने में प्रोब्ल्म आरी है और उसे फिर दोबारा से अनिस्टॉल करें देखिये और आपकी एप काम करने लग जाएगी और थोड़ा सा वेट कीजिए दोस्तों उसमें वो चलने लग जाएगी ऐसी कोई बात नहीं है ज्यादतर स्टुडेंट के मुवाइल में वो एप चल रही है अच्छे से काम कर रही है लेकिन कुछ स्टुडेंट को यह प्रोब्लम आ रही है तो थोड़ा दोबारा से डाई किजिए हो जया कोई दिकत नहीं है और आक बत दोस्तों कि जैसे आप सभी ने कहा कि पेपर ज्यां हंदी में होने चाहिए तो दोस्तों आप सभी की रिक्वेश्ट पर हम पेपरष स्जा वह हिंदी में टाइप कर रहे है और लगवग काफी मैटर हमारा टाइप हो गया है और एक दो दिन के अंदर हिंदी के अंदर पेपर अपलोड कर दिये जाएंगे तो थोड़ा सा आप सहयोग बनाए रखें दोस्तों कोश्चन पेपर में हमें फटाक से पता चलना चाहिए कि Q कितने पे आता है M कितने पे आता है J कितने पे आता है U कितने पे आता है अगर हम एक सैकंड के अंदर पता कर लेते कि कौन शक्षर कितने पे आता तो हम बिल्कुल असानी से कोश्चन कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों अब हम इसी के बारे हम जानते हैं कि आप किस तरह से इनको जल्दी से याद कर सकते हैं देखिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं A, B, C, D, E देखिए ये A, B, C, D में पहले 5 अक्सर ये बिल्कुल आसान होते हैं कोई भी बंदा याद रख सकता है कि C कितने पहाता है, D कितने पहाता है और E कितने पहाता है, इसी तरह से लाश्ट के अंदर X, Y, Z जो होता है इनको भी हम बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं कि ये 24 पहाता है, Y 25 पहाता है दोस्तो कहने का मतलब यह है कि शिरू के जो 5 अकसर और लाष्ट के 3 अकसर ये हमें याद रखना बहुत असान है ये हम बिलकुल असानी से याद रख सकتे हैं और अब हम ऑगे देखते हैं कि आगे कौन्छे अकसर है अब देखे दोस्तो इसके अंदर हम बात करते हैं आगे F और P के बारे में बात करते हैं देखे दोस्तो F और P के अंदर अगर हम कुछ समानता देखे तो इसके अंदर क्या निकल के आएगी सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे दोस्तों, ये देखी, F और P दोनों को उल्टा करने पर हमें 6 की आकर्ति मिलती है, F और P को देखिं, हम दोनों को उल्टा कर देंगे इस तर ferry से, तो ये हमें कुछ-कुछ 6 के जैसा मिलेगा, और दोस्तों 6 से हमारे कितने नंबर बनते हैं एक तो 6 बनता है, एक 16 बनता है ठीक है, और दोस्तों हमें पता है कि 26 पे तो हमारा Z आता है तो ये 26 तो ऐसे कट हो जाएगा यहाँ पे फिर बच्छा हमारे पास 6 और 16 तो इसका मतलब क्या हुआ, F जो है, वो कितने पे आजाए है, 6 पे और P है, वो आजाएगा, 16 पे आजाएगा इस तरह से आप इसे बिल्कुल अचानी से याद रख सकते हैं देखिए, यहाँ से हमारे 6 नंबर से 2 अकसर हो रहे, P और F हो रहे हैं तो चलिए, अब हम आगे देखते हैं, आगे कौनशा अकसर है, अब देखिए, आगे हैं हमारे पास G और Q अब इसमें भी देखिए, दोस्तों, हम समानता देखने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों में common क्या है देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि G इस तरह से लिखते हैं और Q इस तरह से, G के अंदर यह देखिए, दोस्तों, यहाँ पर हम साथ के जैसा यह दिखाई दे रहा है हमें और इसी तरह से Q के अंदर ये देखिए दोस्तो ये भी 7 के जैसा दिखाई दे रहा है यहां से तो दोस्तो वही बाता आती है कि 7 से हमारे कितने नमबर बंते हैं एक तो 7 बंता है, एक 17 बंता है, एक 27 बंता है और Q किसके लिए हो जाएगा 17 के लिए हो जाएगा तो इस तरह से इन दोनों को भी हम याद कर सकते हैं चलिए अब हम आगे देखते कि आगे कौन साक्सर है अब देखिए दोस्तो बात आती है H, H को हम किस तरह से याद रखेंगे देखिए दोस्तो एच को हम इस तरह से लिखते हम सभी को पता है और एच को देखिए उपर और नीचे से इस तरह से हम मिला देखिए जो एच है उपर से और नीचे से हमने दोनों तरफ से मिला दिया इसे तो क्या बन जाएगा हमारा आठ बन जाएगा तो यानि कि फिर क्या ह होा है कितने पर आता है आठ नमबर पर ख़ता है तो इस तरह से हम इसे बिल्कुल असानी से याद रख सकते हैं अब quid हम आगे देखते हैं आगे आता है दोस्तों हमारे पास आई दोस्तों आपने देखा होगा कि आई को हम बड़े in बडे में ऐसे लिखते हैं और छोटे में कुछ-कुछ इस तरह से लिखते हैं तो ऐसा लिखने में यह देखिए दोस्तो यह जो है हमारा alphawate कुछ-कुछ नो के जैसा हमें दिखाई दे रहा है तो यहां से हमारा क्या हो जाएगा आई कितने पे आएगा दोस्तों वो नो पे आएगा तो इस तरह से हम बिल्कुल असानी से इसे याद रख सकते हैं यानि कि देखते ही हमें पता चल रहा है और आगे देखते हम आगे कौन से अक्षर आता है आगे आता है दोस्तों हमारे प ना देंगे तो यहां से क्या बन जाएगा हमारा एक और जीरो यानि कि दस यहां से हमारा दस हो जाएगा यानि कि जे कितने पर आता है फिर दस पर आता है यहां से हम इस तरह से इसे बिलकुल असानी से याद रख सकते हैं और आगे हम देखते हैं कि आगे कौन शाथा है आग क्या है के होता है 11 अक्सर के होता है तो यहां यह बिल्कुल असानी से हम याद रख सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे क्या आता है आगे आता है दोस्तों हमारे पास एल अब देखी एल को हम किस तरह से याद रखेंगे और इसमें देखी एल को हम इस तरह से लिख जाएगी और दो से हमारे क्या क्या काउंटिंग बनती एक दो बनती एक बारा बनती है ठीक है तो बाइस पे तो यह काफी लंबा हो गया यह नहीं आएगा और जो यह देखिए दोस्तों जो दो है दो पर हमें पता है भी आता है तो बीच में क्या बच जाएगा हमारा बाहरा बच जाएगा यानि कि L कितने पर आता है 12 नमबर पर आता है और आगे देखते हैं दोस्तों आगे कौन सा अकसर आता है हमारे पास आगे हम लेके चलते हैं दोस्तों दो अकसर को लेके चलते हैं एक तो हमारे पास M है और एक हमारे पास W है अब देखे दोस्तों इसमें भी व के जैसा यह हमें लग रहा है और तीन से वही वात आती है दोस्तों कि तीन से क्या-क्या बनता एक तो तीन बनता है तेरा बनता है तीन पर हमें पता है कि सी आता है और बाद में क्या रहे गया तेरा रहे गया और तेईस रहे गया यानि कि M कितने पर आएगा वो तेहरा पर आ को पीडियो लेने के लिए हमारी एप के अंदर जाना है और एप में जाने के बाद में आपको स्टडी मैटेरियल पेपर फर्स्ट में जाना है और उसके बाद में आपको वहां पे रिजनिंग ब्रैकेट में मैथ लिखा हुआ होगा वहां पे क्लिप करना है तो वहां पे आप ये बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों अब हम आगे देखता है कि आगे कौन सा अक्सर आता है आगे आते हैं दोस्तों हमारे पास N N हमें पता है दोस्तों हम N को दो तरह से याद रख सकते कि एक तो M है वो N के बाद आता है जैसे कि M N और M हमने अभी पता है कि वो 13 नंबर पे आता है तो N कितने पे आएगा 14 नंबर पे आएगा और इसे हम एक दूसरे तरीके से भी याद रख सकते हैं जैसे कि N है इस तरह है N को हम दो हिस्सों में काट लेंगे इस तरह से हमने काट लिया इन दो हिस्सों में काटने के बाद दोस्तों हमारे पास यह देखिए यह भी साथ के जैसा लग रहा है तो इन दोनों को जब हम एड़ करेंगे तो साथ और साथ कितना हो जाएगा चोधा हो जाएगा तो यहां से हम इस तरह से भी एन को याद रख सकते हैं और आगे देखते हम आगे कौन शाथ आपता है आगे देखिए दोस्तों आगे आता है हमारे पास O O को जैसे कि हमने अभी बताया कि M, N, O, 3, 81 आते तो उनको हम इस तरह से याद रख सकते कि M आता है 13 पे, N, 84 पे, वो आता है 15 पे आता है ठीक है दोस्तो इस तरह से आप बिल्कुल असानी से याद रख सकते हैं आगे देखते हैं, आगे देखिए दोस्तो आगे हमारे पास आता है R और S, अब देखिए R को हम किस तरह से याद करेंगे R को वही बात आई, दोस्तो R को हम इस तरह से लिखते हैं और नीचे से जब हम इसे मिलाएंगे तो यह हमारा 8 के जैसा हो जाएगा ठीक है और 8 का हमने पीछे देखा था कि 8 आठ पे कौन सक्स राता है अगर आपको याद हो तो 8 पे क्या आता है एच आता है तो 8 से हमारे कौन कौन सक्स अंक बनेंगे एक तो 8 बन गया एक 18 बन गया तो 28 हमें पता है कि 28 कुछ होता ही नहीं है और 8 पे हमारा एच आता है और ब और आगे दोस्तों हमारे पास आता है T Engineering को याद रखना बिलकुल असान है जैसे कि dedicated means होते है हमारे यहाँ पर तो यहां से में इसे बिलकुल यह असानी से याद रख सकते हैं टी यहांनी 2020 कि यहां से हम बिलकुल असानी से याद रख सकती है अभल आगे दोस्तों आगया था हमारे पास यू यू को देखिए दोस्तों किस तरह से याद रखना है अब इसके लिए थोड़ा से हमें माइंड लगाना पड़ेगा इसे भी दोस्तों हम चोटी एवीशीडी में लिखने कोशिश करेंगे देखिए दोस्तों यू को कुछ-कुछ हम इस नंबर पर ये आएगा तो इस तरह से कुछ लोजिक लगा के हम बिल्कुल असानी से इसे याद रख सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे आता है दोस्तों हमारे पास वी अब देखिए जैसे कि हमने गाडियों के पीछे लिखा हुआ देखा है कि वी टू अव से याद रख सकते हैं तो इस तरह से दोस्तों हमारे ए टू जड सभी अलफाबेट हो जाएंगे बिल्कुल असानी से और अगर आप एक वार फिर से रिवीजन करना चाहों तो यहां से कर सकते हैं और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक क कर लिजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जरूर दवाएए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सकें थैंक्यू दोस्तों